हेलो स्टेंज वेलकॉम तु सेंटेंज स्वाने क्लासे स्टेंज विया वर्किंग फो इसट्वेंट अब आज हमें ncrt के एकसाई डिसकर्स करें एकसर साइज को जो कोशन 3.1 है उसमें में यह बताना है कि कौन सा ऑब्जेक्ट यहां पर यहां पर फार उबचेक्टक का मनुदम होगा जहां और कोशन 3.2 ने इत आया था दा पोजिशन टाइम इट मीज एक्स टी ग्राफ फॉर टू चिल्डरन ए एंड चिल्डरन बी रिटर्निंग फ्रॉम दियर इस्कूल ओ से लॉट रहे है तू देयर होम पी एंड क्यों एका जो होम है वी का होम क्यों है आप देख रहे हैं यहां पर एका होम पास है और बी का होम पीटा दूरे स्कूल से ओ इस्कूल था ठीक है आर सोन चूज दा करेक्ट एंट्री इन दा वैकेट विलो में करेक्ट एंट्री चूज करनी है यहां पेटा पूछा था पहले में कि ए या बी मैं से यह कोशन पूछ रहा है लिट्स लुजर तू दा इस्कूल देन बी ओबलिक ए तो विटा कोई ज्यादा पास रहता है इस्कूल के पी जो ए किसका घर है ए का तो ओसे देख रहो पी पास में ओसे क्यू दूरेट में इस ए क्लो जाता है तो आप विटा हम ठीक किस पहले गाएंगे ए ए लिफ्स क्लोजर तू इस्कूल देन बी तो वि भी पूछा था रही जटा अग्राफ को रिलेट करके विटा देख ना है एए आप लिक भी इस्टार्स क्लों लिफार ए प्रोम धा इस्कूल ए अप लिफ्सकूल अजा जल दो इस्कूल से पहुत जल्दी स्टार्ट करता लेखो जो A है वेटा A कब चलना रहा है विप्ыл time 0 पर B वेटा है हैं से चलना स्टार्ट करघा है तब कोजली चलना स्टार्ट करघा है A B या इस time से चलना स्टार्ट करता है इस में तो time 0 पर चलना स्टार्ट करघा है आँ फोड़ ओवेटा A startups from the school earlier than अब C पर आते हैं, C में था, A अबलिक B, walks faster than B, और A सलोप से देखे हो गया, सलोप किसका हाई आ रहा है, B का सलोप हाई है, तो यह आप हम कह सकते हैं, B walks faster than A, तो वेटा, B तेज़ चलता है, ओके, D part, A and B reach, home, at the same time, different time, A and B, reach, home, at, पेटा, कैसे पहुंचते हैं, देखो, A का घर पहुंचने का time देखो, B का देखो, A लगवग इस time पर पहुंच रहा है, और B, time देखेंगे ना घर पहुंचने का, पेटा, B के लिए देखो, यह रा, B अब पहुंच रहा है, त्या पहुंच रहा था, कि घर पहुंचते है, अलग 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 time होंगे, at different time, यह पूछा था घर, A, B, overtakes, B oblique A, on road, once oblique twice, इस तरह से जस्ट हमें graph को read करना हो, okay stress, now pause the video and note it down, अब मेटा, question 3.3 देखते हैं, इसमें वोला अब मेन, starts from her home at 9 a.m., तो मेटा, start करती है अब मेन, घर से चलना, at 9 a.m., okay, walks with a speed of 5 km per hour on a straight road up to her office 2.5 km, मेटा, time to reach office, तो मेटा, home to office, home से office तब जाने का मेटा, उसे time लगेगा, time होता है distance, upon speed बेटा, कितनी distance है, 2.5 km दूर बेटा, ऑफिस है उसका, और वो चलिए, 5 km per hour के साथ से, तो बटा, इहां पर अगर हम देखें, तो यह 1 upon 2, hour का time लगेगा, at 9.30, तो बेटा, इस तरह से वो 9.30 a.m., पर office पहुँच जाएगी, अब आगे बोलाए, and stays at office up to 5 p.m., stays at office, from 9.30 a.m. को 9.30 ओर पहुँच गी office, up to 5 p.m., मेटा 5 p.m. तब वो office में रुखी, इसके बाद बोलाए, and returns home by an auto with a speed of 25 km per hour, time of returning, time of returning, time, return में कितना time लगेगा, time from office to home, office to home, मेटा अगेन भाई, distance, upon, speed of distance तो भाही रहेगी, 2.5 km, वेटा, यहाँ पर इस पीर्जू दिया रखे, वो दे रखे 25 km per hour, तो यहाँ से कितना आया, 1 upon 10 hour, 60 से multiple कर देंगे, मेटा, तो 6 minute में वो घर आ जाएगी, so time to reach home, वेटा, घर उसके पहुचने का time कितना हो गया, 5 बचके, वेटा, 6 minute, तो 5, 6, 5, 6 pm, ओके स्वेंस, अब इसने बोलाया कि choose suitable scale and plot the HD graph of her home, तो वेटा, इसको मतला हो भर home to office, plot HD graph of her motion, वेटा, उसकी motion के लिए हमें, HD graph बनाना है, देखो जहां से, यह time, यहाँ वेटा, X, ओके, यहाँ का बेटा में time 9 माने ले रहा हूं, यह time क्या है, 9 am, यहाँ पर बेटा 10 होगा, यहाँ पर 11, 12, 1 pm, 2 pm, 3 pm, यहाँ 4 pm, 5 pm, और 6 pm, यहाँ तक रहा है न, तो पहला दो बेटा, बेटा, नाइन थार्टी पर तो अपने office पहुंची बाले office इतना दूर है, यहाँ से office के distance है, बेटा, यह constant velocity से चल रहा था, यह जो वाक कर रहा है, यह वाकिंग करी है, constant velocity से, बेटा, नाइन थार्टी पर यह कहीं डाई नहीं, rest में रही है बेटा, यहाँ तक, यहाँ पर यह 5 pm, इसके बाद बेटा, 6 मिनट में घर लोट लिए है, तो देखरों है, यहाँ पर slow चली थी है, यहाँ पर fast लोट लिए है, तो यहाँ पर चलने का बेटा, जो rate था, जो speed थी, यहाँ कम थी, यहाँ ज रंकर्ड, walking in a narrow lane, taking 5 steps forward and 3 steps backward, followed again by 5 steps forward and 3 steps backward, तो वेटा, यहाँ रखा है, वेटा, एक सीधर रोट पर चल रहा है, पांच कदम आगे चलता है, तीन कदम पीछे लोटता है, फिर 5 कदम आगे चलेगा, तीन कदम पीछे लोटेगा, वेटा, लगातर वो ऐसे चल रहा है, and so on, plot the X-T graph of his motion, determine graphically and otherwise how long the drunkard takes to fall in a pit 30 meter away from the start, तो वेटा, अगर माली है कि ड्रंकर्ड ऐसे चल रहा है, वेटा, यह ड्रंकर्ड है, हाथ में इसने से बोटर ले रखिया, वेटा, इसे मूग कर रहा था, इसे वेटा 30 meter की दूरी पर, एक पीट है, एक गड़ा है वेटा, तो बताना है कि यह कितने टाइम में गड़े वेटा गड़ जाएगा, फिर इसका में गिराब भी दिखाना है, तो वेटा, आप देखो, यह बता रखा है, यह आपर, वन स्टेप, एकोल टू वेटा, वन मीटर का एक स्टेप ऐसका, और टाइम फॉर वन स्टेप, तो वेटा, वो देखा है, वन सेकिंड, तो अगर मैं देखो, वेटा, कि पास स्टेप आगे और तीन स्टेप पीछी, तो वेटा, एट स्टेप में यह कितना चला केवल, टू वेटा, एट स्टेप कितना इसने है, डिस्प्ली स्टेप कवर कर, अगर मैं डिस्प्ली स्मेट की बात करों, ऑख यह स्टेप में जी प्या होगा? पाँच कदम आगे, तीन कदम पीछे, तो वेटा किवल दो मीटर चला, वेटा, टाइम तो आपको पताएए, हर एक शताij तो यह सेकंड नहीं तो यह सेकंड नहीं है तो इन नेस्ट इस्टेप ले लो यह 16 स्टेप इसे देखते जाओ 16 स्टेप समय इसका डिस्प्लिस्मेंट कितना हो जाएगा वो हो जाएगा पेटा 4 मीटर और टाइम कितना लेगा पेटा यहाँ पर 16 सेकंड अभी पेटा 4 और 5 नाइन इसका तरह भी घड़ी में लेगे लिने बाद आजे अब आते हैं इन 24 स्टेप्स इसका जो डिस्प्लिसमेंट होगा वह कितना होगा 6 मीटर अब टाइम कितना लेगाई 16 24 सेकंड देखो भी 6 और 5 11 मेटा भी घड़ी में गिरने बाद आजे अब बात करते हैं इन 32 स्टेप्स में कितना इसका डिस्प्लिसमेंट हुआ वह होगया यहां से देखा जाते हैं इसमें 8 मीटर और टाइम पूरा 32 सेकंड ही होगा तो 17 सेकंड के वाला वाले टाइम में अब इसका मतलब अगले पांच स्टेप गिरती जाते ही यहां पर 8 मीटर पहुंच गया अगले 5 मीटर नुटाइम पिट में गिर जाएगा बापस 3 स्टेप लोट रहे का बटेस है मौकाई नहीं में वारा गड़ी में चाला आया रहे गही है ना तो हम कह सकते हैं इन नेक्स्ट फाइव स्टेप्स क्ट्रंकर्ड कि विल पॉल कि इन दापिट कि वो कि इन दापिट में गिरने में कितना टाइम लगा 32 सेकंड प्लस नेक्स 5 सेकंड और कितना 37 सेकंड इस तरह से 37 सेकंड में वो पिट में गिर जाएगा ओके स्ट्रेंस ना पॉस्ट वीडियो एं नोटेट डाउ कि अब जिए अब ड्रंकर्ड के एकश्टी ग्राफ का में थोड़ा साब को वर्यू दे रहा हूं बाकी ग्राफ का कम्प्लीट कर वेटा इस में क्या दिया था सब्सक्राइब अगले थ्री सेकंड में एट सेकंड में वापस लोट रहे हैं वापस कहां प्याद है कि तूप यहां हो गया उसके बाद नेच्ट 5 सेकंड इट और 5 थर्टेन लुसर रहे कि यहां होगा थार्टेन अगएat फाई स्टेप चलेगा यहां फिपärtT अंते सब्सक्राइब थयण में पहुंजागा 13 पहिए कहां पहुंजागा सेविंग पर यहां गराफ आजाए इस तरह से उसके राज विटा नेक्स 3 सेकंड 13 और 5 विटा 16 होगा इस पर 3 मीटरे पीछ आगे सेविंग में 3 कम करूंगा विटा कितना आएगा 4 तो टाई 4 पर पहुंचेगा यहां इसलिए नोते हुपिए को पर दाएगा झाएगा यहां से बीटाएगा झाल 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 झाल